हेलो एंड कैसे हो आप सब लोग, मैं हूं आशीष और आप देख रहे हो BIOLOGYWALA। मैं आपके लिए लेकर आऊँ एक ऐसा इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसके सवाल बहुत ज़्यादा पेपर में आते हैं और ये क्वेश्चन बन के भी बोर्ड में बहुत ज़्यादा आता है और बच्चों को समझ नहीं आता है, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, एक अजीब सा यहाँ पर थोड़ा सा मिसकंसेप्शन भी रहता है लोगों को, तो मैं आपके लिए इसको आसान करने के लिए आया हूँ और हम इसको जल्दी कवर कर लेंगे। छोटी सी वीडियो रहेगी, पूरी देखना ध्यान से क्योंकि ये बहुत काम की वीडियो है, बहुत ज़्यादा बार ये पेपर में आया हुआ सवाल है। तो करते हैं शुरू एक ऐसा टॉपिक जिसका नाम है RNA interference, जो कि आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। चलिए सुनिए, बात ऐसी है, थोड़ी सी आप बात समझ लीजिएगा। ऐसा है RNA interference, जैसे कि नाम बता रहा है, नाम से पता लगता है कि हम आरएनए से किसी को interfere करने वाले हैं। तो आप ऐसे कॉन्सेप्ट समझो छोटा सा कि मान लो कोई पैथोजन है, सपोज करो कोई पैथोजन है, जैसे कि पैथोजन का नाम है नीमेटोड melidogyne incognitia, ये आपका पैथोजन है, ठीक है। ये पैथोजन आपका क्या करता है, मान लो प्लांट के अंदर इन्फेक्शन करता है, इन्फेक्शन करता है और प्लांट को बीमार करता है। तो हमें क्या करना है, हमें प्लांट के अंदर इसको रोकना है। मतलब मैं चाहता हूँ कि प्लांट के अंदर ये इन्फेक्शन ना कर पाए। तो जब ये पैथोजन इन्फेक्शन करता है तो उस टाइम पर ये अपना प्लांट के अंदर जाता होगा और इसका जो डीएनए है उसका ट्रांसक्रिप्शन होता होगा और डीएनए के ट्रांसक्रिप्शन से इसके आरएनए बनता होगा, ऐसा होता होगा, है ना। प्रोटीन बनाएगा, आरएनए बनाएगा, इन्फेक्शन तो करेगा ही ना। तो मैं क्या चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि इसका जो आरएनए है, इसके आरएनए को किसी तरीके से आगे आगे जो प्रोसेसिंग है, जो ट्रांसलेशन है, वो ना करने दिया जाए, इसके आरएनए को यहीं पर रोक दिया जाए। और यहाँ रोकने के लिए मैं किस चीज़ का यूज़ करूँगा, मैं यहाँ रोकने के लिए एक कॉम्प्लीमेंट्री आरएनए का ही यूज करने वाला हूँ, जो कॉम्प्लीमेंट्री आरएनए जा करके इस आरएनए से बाइंड हो जाएगा और इसके टुकड़े हो जाएंगे, मतलब इसके टुकड़े करा देगा। इसके टुकड़े कराने के लिए यहाँ पर एक एंजाइम भी लगा देगा साथ साथ, और ये आरएनए फर्दर जो है, जो पैथोजन का आरएनए है, फर्दर ये अपना ट्रांसलेशन नहीं कर पाएगा, जिसकी वजह से प्लांट में इन्फेक्शन नहीं होगा। मोटा मोटी बात ये है, समझ गए ना क्या हुआ है। हुआ ये है कि पैथोजन को ट्रांसक्रिप्शन के बाद उसके आरएनए को ट्रांसलेशन से रोकना है, जिसके लिए हमें प्लांट के अंदर ऐसे मॉडिफिकेशंस करने हैं कि कोई आरएनए, ऐसा आरएनए प्लांट के अंदर बन जाए जो कि कॉम्प्लीमेंट्री हो उसके आरएनए के, पैथोजन के आरएनए के, और आकर के पैथोजन के आरएनए के साथ जुड़ जाए। मान ले पैथोजन का आरएनए है, इसके साथ में आकर के इस तरह से कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंसेस के साथ साथ जुड़ जाए, और कुछ ऐसा भी हो कि साथ में जो पैथोजन है उसका जो आरएनए है उसका आरएनए कहीं ना कहीं से टुकड़ों में थोड़ा थोड़ा कट जाए। समझ रहे हो मेरी बात को, उसके थोड़े थोड़े टुकड़े हो जाएं, ऐसा हमें चाहिए, ठीक है। तो इसको हम समझेंगे करते कैसे हैं। हम बताते हैं, हमारे अंदर, हमारी बॉडी में ऐसा एक हमारा जो डिफेंस सिस्टम है वो पाया जाता है, जिसमें कि ये होता है कि जब कोई वायरस हमारी बॉडी पर अटैक करता है तो हमारी बॉडी के अंदर कुछ ऐसे आरएनए हैं, कुछ ऐसा डीएनए है जो ऐसा आरएनए बनाता है जो वायरस के आरएनए के कॉम्प्लीमेंट्री होता है और वायरस के आरएनए को फर्दर काम नहीं करने देता। इस तरह का हमारे अंदर आरएनए होते हैं, उन्हें हम माइक्रो आरएनए कहते हैं। ये एक डिफेंस मैकेनिज्म है जो कि यूकैरियोट्स के अंदर पाया जाता है, मोस्टली सभी के अंदर पाया जाता है। तो उसी टेक्नोलॉजी का हम यहाँ यूज करके हम इस आरएनए को फर्दर ट्रांसलेशन करने से रोकेंगे, यानी इस पैथोजन को हम प्लांट के अंदर इन्फेक्शन करने से रोकेंगे। बायोटेक्नोलॉजी है, बायोटेक्नोलॉजी में इसका यूज हो रहा है। तो पढ़ते हैं क्या है। लिखा है several nematodes are found in plants, animals and including human being. Nematode Meloidogyne incognita cause the great reduction of yield in tobacco plant. मतलब ये टोबैको प्लांट की, मैं आपको बता दूं, टोबैको प्लांट की रूट में ये इन्फेक्शन करता है, ठीक है ना, वहाँ पर करता है। चलिए आगे हम देखते हैं ये टेक्नोलॉजी क्या है, इसमें करते क्या है। इसमें लिखा है कि RNA interference RNAi is use to prevent this infection in the roots of tobacco plant. मतलब हम एक ऐसी टेक्नोलॉजी का यूज करने वाले हैं, RNAi का यूज करने वाले हैं, जो कि जा करके प्लांट के अंदर इस इन्फेक्शन को रोकेगी जो ये होने वाला है, ठीक है, जिससे कि मतलब फर्दर प्लांट के अंदर मेलिडोगाइनी जो है वो इन्फेक्शन नहीं कर पाएगा। RNAi takes place in all eukaryotic cells organism as a method of cellular defence. तो मैं आपको बताया था अभी हमारे अंदर यूकैरियोट्स के अंदर ये एक सेलुलर डिफेंस का मेथड है, जिसमें हमारे अंदर बहुत सारा डीएनए ऐसा है, जैसे कि मान लो ये डीएनए सीक्वेंस है मेरे अंदर, ये एक आरएनए बनाता है, ये एक डीएनए सीक्वेंस है और ये एक आरएनए बनाता है, और वो आरएनए जो है जब ये बनाएगा तो हमारी बॉडी पहले से ही ऐसा आरएनए, मतलब हमारी बॉडी के अंदर ऐसा आरएनए बनता है जो कि किसी वायरस के आरएनए के कॉम्प्लीमेंट्री होता है, और जब वो वायरस हमारी बॉडी के अंदर आता है तो हमारा जो, हमारे द्वारा जो बनाया गया आरएनए है वो जा करके उसको रोक देता है, डबल स्टैंडर्ड आरएनए बनाता है, ठीक है ना। ऐसा डिफेंस मैकेनिज्म है, उसी का अपन यहाँ यूज करने वाले हैं। आगे मैं समझाऊंगा कैसे हम उसको करते हैं। यहाँ देखो लिखा है साइलेंसिंग ऑफ स्पेसिफिक एमआरएनए, मतलब स्पेसिफिक का मतलब आप ऐसे समझ लो कि मेलिडोगाइनी के आरएनए को हमें काम करने से रोकना है। तो करते क्या है, आप इस डायग्राम में यहाँ देख सकते हैं, ध्यान से देखो, अगर मैं आपको दिखाऊं इस डायग्राम के अंदर, यहाँ देखो, यहाँ पर आपको दिख रहा है कि न्यूक्लियोलस के अंदर से एक डबल स्टैंडर्ड आरएनए बनता हुआ दिख रहा है। अभी के लिए आप इसे समझो, मैं बाद में प्रोसेस करके बताऊंगा क्या है। तो यहाँ पर हुआ ये है कि जैसे कि मान लो ये आपका न्यूक्लियस के अंदर से निकलता हुआ डबल स्टैंडर्ड आरएनए है कोई, और डबल स्टैंडर्ड आरएनए के साथ में एक एंजाइम लगा हुआ है जिसका नाम है डाइसर। ये ये डाइसर एंजाइम एक तरह का राइबोन्यूक्लिएज है, मतलब ये आरएनए को काटने के काम आता है, आरएनए को तोड़ने के काम आता है, या फिर आप कह सकते हो कि ये एक आरएनएज एंजाइम है और ये इस डबल स्टैंडर्ड आरएनए के साथ लगा हुआ है। मैं आपको बता दूं ये डबल स्टैंडर्ड आरएनए कहाँ से आया है। ये डबल स्टैंडर्ड आरएनए हमने प्लांट के अंदर डाला है। हमने प्लांट के अंदर क्या किया, पैथोजन का डीएनए लिया, पैथोजन का इन्फेक्शन कोज करने वाला डीएनए लिया और उसके डीएनए के दोनों स्ट्रैंड्स को, दोनों स्ट्रैंड को टेम्पलेट बनवाया। वैसे तो डीएनए में एक ही स्ट्रैंड टेम्पलेट होता है, पर यहाँ हमने दोनों स्ट्रैंड को टेम्पलेट बनवा करके दो डीएनए प्लांट के अंदर डाले, एग्रोबैक्टीरियम का यूज करके प्लांट के अंदर दो डीएनए चले गए और दोनों डीएनए जब काम करेंगे तो दो आरएनए प्लांट के अंदर बनेंगे और वो दोनों आरएनए जब प्लांट के अंदर बनेंगे तो वो एक डबल स्टैंडर्ड आरएनए बना लेंगे इस तरह से। और हमने साथ में कुछ जीन डाले हैं जो कि डबल स्टैंडर्ड आरएनए के साथ में डाइसर नाम का एक एंजाइम भी लग जाता है, जिसका नाम है जो आरएनए है आरएनए को टुकड़ों में काटता है। होगा ये कि हमारे पास एक जो डाइसर है ये क्या करेगा, ये इस डबल स्टैंडर्ड आरएनए के जो कि हमारा पैथोजन का ही डीएनए है, आरएनए है, आप समझना, हमने पैथोजन का ही इन्फेक्शन कोज करने वाला डीएनए लिया, उसी को प्लांट के अंदर डाला और उसके दोनों स्टैंड को एंटी सेंस को भी और सेंस को भी, दोनों स्ट्रैंड को हमने क्या किया, दोनों स्ट्रैंड से हमने प्लांट के अंदर आरएनए बनवाए और उससे हमने डबल स्टैंडर्ड आरएनए प्राप्त कर लिया। डबल स्टैंडर्ड आरएनए कुछ कर नहीं सकता, इसका फर्दर ट्रांसलेशन नहीं हो सकता, इससे आगे प्रोटीन नहीं बनेगी। और इसके टुकड़े कटवा लिए। टुकड़े कटवाने के बाद हमारे पास कुछ इस तरह के कॉम्प्लेक्स हैं जिसमें कि आर रिस्क हमारे पास कॉम्प्लेक्स है, इसमें RNA induce silencing complex बन गया है। इसके अंदर छोटे छोटे आरएनए के डबल स्टैंडर्ड आरएनए के टुकड़े हैं और उनके साथ लगा हुआ एक एंजाइम है जो कि आरएनएज भी इसके साथ में लगा हुआ है साथ में। तो हमारे पास रिस्क है। RISC is that particular small fragments of double stranded RNA with uh, RNase with a ribonuclease enzyme are called as RISC. तो ये रिस्क हमारे फर्दर काम आएंगे, अभी कैसे आएंगे मैं आपको समझाता हूँ। होगा ये कि जब ओरिजिनल वाला, जिस टाइम पर ओरिजिनल वाला पैथोजन उस प्लांट के ऊपर इन्फेक्शन करेगा, तो प्लांट के ऊपर इन्फेक्शन करने के टाइम पर ये जो हमारा रिस्क जो कॉम्प्लेक्स है पूरा का पूरा, ये रिस्क एक्टिवेट हो जाएगा। रिस्क के एक्टिवेशन से ये होगा कि एक स्ट्रैंड इसका हट जाता है और ये सिंगल स्टैंडर्ड हो जाता है। कैसा हो जाएगा? सिंगल स्टैंडर्ड रिस्क हो जाएगा। इसके पास एंजाइम है और एक कॉम्प्लीमेंट्री आरएनए है। क्योंकि ये पैथोजन का ही आरएनए था, क्योंकि ये किसका आरएनए था? पैथोजन का ही आरएनए था। तो जब ये पैथोजन का ही आरएनए था तो ओरिजिनल वाला पैथोजन जब आएगा इन्फेक्शन करेगा, जैसे ये आया है, तो ये जा करके इसके किसी पॉइंट पर जा करके इसके कॉम्प्लीमेंट्री होगा, क्योंकि ये इसी का कॉम्प्लीमेंट्री है, हमने प्लांट के अंदर पहले से डाला हुआ है, और जा करके ये इसी के आरएनए के साथ बाइंड कर जाएगा इस स्थान पर। और साथ में हमने इसके साथ एक एंजाइम भी भेजा है जो कि इसके जो ओरिजिनल वाला आरएनए है इसके टुकड़े कर देगा। इसके जब टुकड़े हो जाएंगे तो टुकड़े होने के बाद ये आरएनए जो कि पैथोजन ने अभी इन्फेक्शन करके प्लांट के अंदर बनाया था, इसको टुकड़े कर दिए, इससे फर्दर ट्रांसलेशन नहीं होगा और इस तरह से प्लांट के अंदर इन्फेक्शन नहीं होगा। बात समझ आई? यहाँ देखो लिखा है this method involve silencing of specific mRNA की साइलेंसिंग कर दी है due to the complementary double stranded RNA molecule जो कि प्लांट में हमने ही डाला है, which binds to and prevents the translation of the mRNA silencing. मतलब उसने एमआरएनए से जुड़ करके उसको काम करने से रोक दिया है। तो ये इतना छोटा सा कॉन्सेप्ट था, बहुत ज़्यादा बातें इसमें नहीं थी। होप्स आपको समझ में आया होगा। ऐसे ऐसी छोटी छोटी वीडियोस आपको लगातार मिलती रहेंगी चैनल पर। नहीं समझ आया तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, लेकिन ध्यान से सुनोगे तो आ ही गया होगा। इतना सा कॉन्सेप्ट था। ऐसी वीडियो लगातार आपको मैं देता रहूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर, बाय बाय। अभी तक के लिए इतना ही था। Thank you.